उमीद करता हूँ आप सो बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम है आकेफ फारुक आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कम्प्यूटर सौफ्ट एर के बारे में इससे पहले भी हमने एक वीडियो अपलोड किया है रिलेटिट टु कम्प्यूटर हार्वेर गैज अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो यहां आई बटन पे प्रेस करके आप उसको देख सकते हो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसकी लिंक दिये गई है आप जाके उस वीडियो को देख सकते हो गैज वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बताते चलें कि अगर अभी तक आपने हमारी चनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो आप हमारी चनल को सबस्क्राइब कीजिए साथ ही साथ आप नौटफिकिशन बेल पे हिट करिए ताकि जो भी हम अपनी तरफ से वीडियो अपलोड करेंगे उनके नौटफिकिशन आपको पहले ही मिल जाएगी तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक ताट इस रिलेटे टू कम्प्यूटर सॉफ्ट्वेर और राइट इससे पहले हमने एक टॉपिक डिसक्स किया है जो हमने कम्प्यूटर हार्डवेर के बारे में पढ़ा एक सेपरेट वीडियो लेक्चर है यहां पे लिंक भी आएगी या नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक भी होगी उसको जाके आप देखिए फिर आपको मतलब सॉफ्ट्वेर अलग से समझ में आ जाएगा तो कम्प्यूटर सॉफ्ट्वेर क्या होता है जैसे हमने आरेडी कहा कि कम्प्यूटर सिस्टम के दो पार्ट्स होते हैं एक होता है hardware और दूसरा section होता है software hardware already हमने एक वीडियो में cover किया है तो इस वीडियो में हम cover करने जा रहे हैं आज के topic को that's related to computer software alright so guys what is computer software software क्या होता है जैसे हमने कहा कि hardware क्या होता है hardware को define किया hardware is codifiable, it is tangible it has some physical shape इसी तरह software के कुछ properties हम यहाँ पर discuss करेंगे alright अगर हम यहाँ पर देखें कि computer software के बारे में हम पढ़ रहे हैं what actually is this computer software okay software is a collection of data or computer instructions that tell the computer how to work यह ऐसा data होता है ऐसी commands होती है या instructions होती है जो hardware parts को बताती है कि what to do how to work मिसाल की तूर पर आपके computer में hardware devices है input devices है output devices है storage devices है alright मिसाल की तूर पर keyboard है mouse monitor है इनको काम करवाना यह किसका काम है it is the job of software alright हमने पहली hardware की वीडियो में कहा था कि without computer software hardware has no utility और hardware is of no use alright इसी तरह software जो है software भी तब तक किसी काम का नहीं है जब तक hardware नहीं होगा so they are interdependent जब तक hardware नहीं होगा software किसी काम का नहीं है software नहीं होगा तो hardware किसी काम का नहीं है तो इसे हमें यहीं पता चलता है कि यह जो software है it is a program it is a set of instructions or it is a collection of data यह एक ऐसा set होता है commands का program, जब हम program कहते हैं, what is a program, हम program कहते हैं, okay, यह उस program से different है, जो हम English में use कते हैं, यह computer का program है, program हम मिसाल की तोर पर, ms word, यह एक program है, ms excel, यह एक program है, what is this program, a set of instructions is called a program, all right, a set of instructions is called a program, तो finally हमें, मतलब इस lecture से, यह समझना है कि software किस को कहते हैं, software, जो है, हम कहेंगी कि, it's a set of instructions, that tell the computer how to work, जो बताता है कि, computer system को काम के से करना है, physical hardware, जो computer system का होता है, जिनको hardware devices कहते हैं, उन्हें काम लेना, उन्हें काम करवाना, input devices से input लेना, output devices से output देना, यह सब काम है, software का, okay, I hope you got it, जैसे यहां पर एक image दी गई है, इस image को आप गोर से देखे, यह user है, user किस को कहते हैं, user हम होते हैं, computer चलाने वाले को user कहते हैं, user directly deal नहीं करता है hardware के साथ, ठीक है, आप भी रखो गर में keyboard, आप गर में रखो mouse, उसको use करो, चलाओ आप mouse को, चलाओ आप keyboard को, मगर जो काम software से निकलता है, जो काम computer पे मतलब निकलता है, ऐसे hardware से आप क्या deal करोगे directly, okay, समझानी का मतलब यह हैं कि user cannot interact with hardware directly, फिर आपको बीच में बात कौन करवाता है, it is software, these both are softwares, application software, system software, application software और system software यह दोनों category है, software की यह जो बीच में आया, जो एक intermediary का role कर रहा है, जो एक middleman का role कर रहा है, वो है software, so हमें इस बात से यह पता चलता है कि एक user, एक computer चलाने वाला person directly hardware के साथ deal नहीं करता है, तब तक आपके लिए keyboard, mouse या monitor कोई माने नहीं रखता है, जब तक आपके computer system में software install ना हो, okay, so, इस software ने एक middleman का role यहाँ पर अदा किया, it interacts you with the hardware, hardware जो है, यह आपके लिए resource तब ही बनता है, जब बीच में क्या आता है, software आता है, alright, now I think this is clear to you, तो चलिए guys, अब देखते हैं कि यह जो computer software होता है, इस software के कितने types होते हैं, क्या यह software एक ही type का होता है, या इसके बहुत सारे किसम होते हैं, तो यह समझने के लिए हम slide by slide इसको define करेंगी, let's have a look on some examples, alright, तो यहां पे जो हमारा topic है, that is types of software, इन में पहला software आता है, system software, और दूसरी category आती है, application software, उसके बाद है open source software और proprietary software, alright, तो हम little bit इन को थोड़ा briefly define करेंगे, ज्यादा हम depth में ने जाएंगे, हम हलका हलका सा इन को define करेंगे, in brief, in few words, alright, so let's have a look, तो यहां पे पहली बारी है, system software की, alright guys, system software, ऐसा software होता है, जो आपके computer system को operate करता है, system, आप इतना ही word याद रखे, system, system means computer system, यह ऐसा software होता है, ऐसी logical entity होता है, hardware नहीं होता है, जैसे हमने already define किया, यह ऐसा software होता है, जो आपके computer system को operate करता है, जो आपके computer system को इस काबिल बनाता है, कि ताकि यह काम करें, या computer system आपको खुल जाए, जैसे आप computer system on करते हो, ठीक है, जब आपका computer system on होता है, technically, computer terminology में, उसको booting कहते हैं, उसको कहा जाता है, B-O-O-T-I-N-G, booting, booting के माने हैं, to start the computer, okay, just remember this word, तो system software, ऐसा software होता है, जो computer system को operate करता है, इस पे user काम नहीं करता है, इसे खाली आपका computer system चलता है, operate हो जाता है, काम करने के like हो जाता है, it gives life to your computer, okay, इसकी best example है, operating system, operating system कोन होता है, Windows 8 है, 10 है, Windows 10 point, जो भी series आती है, यहाँ 7 है, Windows XP है, compiler, loader, linker, interpreter, इनकी example आप छोड़िये यहाँ पे, तो system software की best example आप याद रखिये, operating system, operating system से आपका computer काम करने के like बन जाता है, यहाँ खुल जाता है, यहाँ operate हो जाता है, alright, now have a look on application software, application software ऐसा program होता है, मैं यहाँ बात करता हूँ program की, program कोई भी software होता है, जिसमें आप काम करते हो, यह असली software होता है, जिससे एक user का काम निकलता है, विसाल की तोर पर, आपको अभी letter type करनी है, ओके, आप system software में नहीं, आप application software में उसको type करोगे, application software की कोई example है क्या, yes, we have some examples, like, अभी मैंने यह जो MS word की में बात करता हूँ यहाँ पे, Microsoft word, word में अभी आप यह जो letter type करोगे, financial statement बनाना है, कोई data लिखना है, तो उसमें आप Excel का इस्तिमाल करोगे, MS Excel का इस्तिमाल करोगे, जितने भी programs हैं जिन में आप काम करते हो, जिन से आप काम निकलता है, इन से computer system का कोई फाइदा नहीं है, इन से अगर फाइदा है, वो है user का, user का काम निकलता है, तो IC software को हम कहते हैं, application software, तो हम short form में इन को कहते हैं, apps, हाँ, समझ चुके होगे आप, कि आप अपने phone पे application यूज़ करते हो, आप बोलते हो, मेरे पस facebook की app है, मेरे पस, ये whatsapp की app है, क्या आपके पास youtube की app है, app minus application software, और राइट, सो जितनी भी examples है, application software की अब आप समझ चुके होगे, let's now move to one more type of software, तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करेंगे open source software की, open source, समझ जाओ, इन दो वर्स पे आप focus करो, open, it is not closed, it is open, open के माने है, it is free, ये खुला है, it is available for everyone, मतलब free कैसे है, yes, you can download it free of cost, that is one thing, पहला आप के आप इसको use कर सकते हैं, आपने download किया, इसको freely, इसके बाद क्या change, आप इसमें कोई भी change कर सकते हो, जो इसका बनाने वाला होगा, मतलब ये जो open source software है, इसका जो बनाने वाला है, उसने अपना source code, source code वो code होता है, वो coding, वो language, वो भी इसमें provide करता है, वो इस software के साथ provide करता है, ताकि आप अपनी needs, या अपनी necessities पे आप इसको change कर सकते हो, जो भी आपकी requirement होगी, जो भी आपकी need होगी, you can change this software accordingly, you can improve it, you can change it, you can edit it, you can redistribute it, all right, तो ऐसे software को कहते हैं, open source software, तो अब आप समझ चुके होगी कि open source software क्या होता है, यह ऐसा software होता है, आप इसको freely download कर सकते हो, आप इसको edit कर सकते हो, इसके साथ source file भी होती है, आप उसको edit कर सकते हो, जो भी इसमें change करनी होगी, according to your requirement, you can change it, और यह कोई violation नहीं है, चुकि यह open source software होता है, best example है यहाँ पर, Linux की, Netscap की, Apache, और इसके बैद भी अगर कोई example होगी, तो आप Google करके, उनको लिख सकते हो, आराइट, Let's now move to one more type of software, तो proprietary software की हम यहाँ पर बात करेंगी, proprietary, यह कौन सो software होता है, यह बिल्कुल opposite है, किसका, open source software का, यह बिल्कुल opposite है, open source software जो होता है, उसको कोई भी edit कर सकता है, तो यह जो, यह type का software होता है, यह non free software होता है, यह free नहीं होता, यह proprietary होता है, इसका license होता है, इसको कौपी करना, इसको modify करना, that is, we can say, that is, seemed as, diss violation, इसको restriction होती है, इसको आप modify नहीं कर सकते हो, इसको copy नहीं कर सकते हो, ओके, जैसे आप open source software में, कर सकते हो, इसको पूरी license, इस पे मतलब license agreement होता है, यह आप से की मांगता है, अगर आप suppose, Microsoft office install करते हो, यह Microsoft operating system install करते हो, Windows, कोई भी software, वो आप से की मांगता है, what does that key means, उसका मतलब यह है, कि यह free नहीं है, की आपको purchase करनी है, जब आपको keep purchase करनी पड़ी, तो उसका मतलब यह निकलता है, कि यह थोड़ी ना free है, no, it is not free, it is proprietary software, इसको कहते हैं, it is not free, you cannot change it, you cannot copy it, ओके, आप इसको modify भी नहीं कर सकते हो, जैसे आप किसको modify कर सकते थे, open source software को, कौन सी example है इसकी, इसकी best example है यहाँ पर, CAD की, computer-aided designing, या neutron antivirus, या Microsoft Windows, या Microsoft Office, जिसके लिए आपको keep purchase करनी पड़ेगी, मानू कि वो free software नहीं है, वो क्या है, वो proprietary software है, okay, now guys, I hope, कि आप समझ चुके होंगे, कि यह जो software होता है, इसकी कितनी categories होती है, मैं लिए मैंने, briefly आपको बताया, अगर हम इनको अच्छे से define करेंगी, तो आप मानू कि एक एक वीडियो इंते भी बनेगा, all right, तो अगर आप इतना deep saturday करना चाहते हो, मतलब इतना depth में जाना चाहते हो, तो आप book भी refer कर सकते हो, book पे भी पढ़ सकते हो, मगर वीडियो में हम इतना, मतलब लंबा चोड़ा define नहीं कर सकते हैं, तो I hope कि now this topic is very clear to you, very very clear to you, आप गर बैठे, preparation कर सकते हो इन वीडियो को देख कर, अगर anyways, आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो आप subscribe करना, या share करना, या comment करना ना भूले, क्योंकि हम बहुत सारी efforts लगाते हैं, इस वीडियो को prepare करने में, कभी कुबार हमें दो दिन भी लगते हैं, हमें दुबारा ये record करना पड़ता है, तीन तीन बार भी record करना पड़ता है, ताके आप लोगों तक अच्छा से अच्छा material हम प्रवाइड कर पाएं, तो गाइज, अनिवे, अनिवेज, इस यू लाइक दिस वीडियो, दोंट फोरगेट तो सबस्क्राइब दिचैनल, और दोंट फोरगेट तो अप्रिशेट आर वर्क, by commenting and sharing. Okay, so guys, see you in the next video. Bye-bye.